Hello everyone, welcome to nexgen IRCTC YouTube channel. So आज के इस वीडियो में हम आपके साथ रेलवे से रिलेटेड एक और नई खबर शेयर करने जा रहे हैं। जी हां दोस्तों, Braithwaite को मिला miniratna-1 का दर्जा। वहीं सरकार ने इसे RITES में विलय करने की भी योजना बनाई है। तो अगर आपको खबर के बारे में और डिटेल्स चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, आप वहां जाके भी चेक कर सकते हैं। तो चलिए इस खबर के बारे में विस्तार से जानते हैं। खबरों के अनुसार railway PSU Braithwaite and company को miniratna-1 श्रेणी की कंपनी घोषित किया गया है, क्योंकि सरकार Rail India Technical and Economic Services RITES के साथ विलय की भी योजना बना रही है। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि Braithwaite के चेयरमैन और प्रबंध निदेशक यतीश कुमार ने कहा कि सरकार जो फैसला करेगी कंपनी उस पर चलेगी। इस बीच रेलवे बोर्ड के एक अधिकारी ने कहा कि विलय छह रेलवे सार्वजनिक उपक्रमों के पुनर्गठन की योजना का एक हिस्सा था, जिसे वित्त मंत्री के मुख्य आर्थिक सलाहकार संजीव सान्याल ने प्रस्तावित किया था। आपको बता दें कि Rail Vikas Nigam RVNL को Indian Railway Construction IRCON और Railtel Corporation को Indian Railway Catering and Tourism Corporation यानी कि IRCTC और Braithwaite को RITES में मिलाने का विचार था। वहीं अधिकारी ने कहा कि Budget में इसकी घोषणा किए जाने की भी संभावना है। दोस्तों, जानकारी के लिए आपको बता दें कि यतीश कुमार ने कहा कि Braithwaite एक ऋण मुक्त कंपनी बन गई है और इसे miniratna-1 का दर्जा दिया गया है, क्योंकि यह पहले ही कर से पहले 30 करोड़ रुपए से अधिक का लाभ हासिल कर चुकी है और लगातार 3 वर्षों से शुद्ध लाभ की रिपोर्ट भी कर रही है। बता दें कि वित्त वर्ष 2011 में हासिल किए गए 609 करोड़ रुपए से कंपनी 700 करोड़ रुपए के कारोबार के साथ वित्त वर्ष का अंत कर सकती है। वहीं वित्त वर्ष 18 में कंपनी का टर्नओवर एक सौ तीस दशमलव नवासी करोड़ रुपए था। और साथ ही कुमार ने कहा कि कंपनी स्तर पर Braithwaite 2025-26 में आईपीओ लाने पर विचार कर रहे हैं और तब तक उनका लक्ष्य 2500 करोड़ रुपए का कारोबार करना है। बता दें कि 10 वर्टिकल में काम कर रहे रेल पीएसयू के पास फिलहाल एक हज़ार पाँच सौ बासठ करोड़ रुपए के ऑर्डर हैं। वहीं miniratna-1 का दर्जा Braithwaite को सेबी द्वारा नियंत्रित सार्वजनिक क्षेत्र के म्यूचुअल फंड के ऋण आधारित योजनाओं में निवेश करने में सक्षम बनाएगा, जिससे कंपनी की साख योग्यता भी बढ़ेगी। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको खबर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए और रेलवे जुड़ी और जानकारी के लिए हमारे nexgen IRCTC YouTube channel को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching this video.